सो आप देख सकते हैं सामने का नज़ारा, बिल्कुल सामने आसमान में क्लाउड है। कल रात बहुत भयंकर बारिश हुई है और सामने वाले पहाड़ देखिए। और अगर नीचे दिखाता हूँ माँ अलकनंदा का रौद्र रूप, तो आप देख सकते हैं ये नदी की आवाज़ यहाँ तक बिल्कुल आ रही है, वो अलकनंदा माँ नदी बह रही है। तो फिलहाल हमें गोविंद घाट में, तो यहाँ से सब सारी डेस्टिनेशन लिखी हुई है। So guys, this is Aadi, welcome back to my YouTube channel Aadi Vlogs. तो हम लोग आए थे Dwarahat से गोविंद घाट मंडे के दिन, आज है ट्यूसडे। तो आज हमारा जो है ट्रैक वो काफ़ी खूबसूरत है, मैंने आपको बताया था, बहुत एक्साइटमेंट होने वाला है। और हम लोग जा रहे हैं आज यहाँ से वैली ऑफ फ्लावर। तो वैली ऑफ फ्लावर की जो डिस्टेंस है, उसका जो बेस बेस कैंप है वो है Ghanghariya, वो करीब यहाँ से बारह तेरह किलोमीटर है। फिर वहाँ से वैली ऑफ फ्लावर चार पाँच किलोमीटर और है। तो पहले हम जाएंगे आज Ghanghariya, फिर उसके बाद नेक्स्ट डे हम लोग जाएंगे वहाँ से वैली ऑफ फ्लावर। तो पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। अगर आपको हेमकुंड साहिब जाना है तो वहाँ से उन्नीस किलोमीटर है, यहीं से BADRINATH जी की दूरी है वो है ट्वेंटी फाइव किलोमीटर। तो ये डिस्टेंस दी हुई है। फिलहाल यहाँ पर बहुत सारे होटल हैं, मैं आपको फिर से एक बार दिखाता हूँ कि हम कौन से होटल में रुके थे। पिछले वाले ब्लॉग में आपने देखा ही था कि हम कौन से होटल में रुके थे। हाँ, तो हम रुके थे BADRINATH हाईवे पे स्थित ये होटल बद्रीश गोविंद घाट। तो यहाँ पे बहुत सारे होटल हैं, आगे तक भी और नीचे नीचे गुरुद्वारा भी है। आप वहाँ पे फ्री में रह सकते हैं, गुरुद्वारे में फ्री में लंगर खा सकते हैं, फ्री में आप रह सकते हैं। वहाँ आपको एक बेड मिलेगा और कुछ कंबल मिल जाएंगे, तो आप उसमें आराम से रह सकते हैं। अगर आपको मतलब पैसा स्पेंड नहीं करना है तो हम लोग के पास क्या होता है कि मोबाइल चार्ज करने के लिए, गोप्रो चार्ज करने के लिए रूम लेना ज़रूरी होता है, तो वरना में हम लोग भी वहीं रुकते। तो इस चक्कर में हम लोग रुके थे होटल पे। तो ये होटल अकॉर्डिंग सीज़न के रेट चेंज होते रहते हैं, तो यानी कि आप मान के चलिए हज़ार से लेके ढाई ढाई हज़ार तीन तीन हज़ार तक रेट चले जाते हैं। के लिए भी आपको मिल जाएगा। जो मैं आपको बोला था कि गुरुद्वारा, तो वो ये गुरुद्वारा गोविंद घाट का यह है और साथ में ही फिर लंगर भी है। तो आप लंगर चख के गुरुद्वारे में दर्शन करके, हमने तो कल शाम कर लिए थे और लंगर कल शाम चख लिया था, तो आप वैसे करके यहाँ भी होटल बुक कर सकते हैं। लेकिन ये भीड़ के अकॉर्डिंग है, बाहर से लोग आते हैं तो उनको पहले मिल जाता है शायद। बहुत सारे लोग पंजाब से आए हैं, सारी गाड़ियाँ पंजाब की हैं। तो यहाँ से आज ये लोग यात्रा स्टार्ट करेंगे। और के लिए गोविंद घाट के इस पुल से आपको मिलेगी ये शेयरिंग कैब, जिसमें आपको पचास रुपये देने पड़ेंगे ऊपर तक तीन किलोमीटर के।
तो बाय व्हीकल हम लोगों ने तीन किलोमीटर डिस्टेंस की, जिसके लिए हमने दिया था गोविंद घाट से लेके पुलना विलेज तक पचास रुपये पर हेड। तो यहाँ पर है पुलना विलेज पूरा ये गांव पे। अगर आप रजिस्ट्रेशन करके नहीं आते हैं, उल्टा है वो, यहाँ का अगर रजिस्ट्रेशन करके नहीं आते हैं तो आपको यहाँ पर आकर रजिस्टर्ड आप हो जाओगे। यहाँ दिखाओ इधर को, अक्सर तो देखने की, अरे तुम हो बड़े ताऊ। देखो ये उत्तराखंड पर्यटन विकास निगम की ओर से आपको फिर हाथ में बांधने के लिए बैंड मिल जाएगा। फिलहाल हम इसे जेब में रख रहे हैं क्योंकि बारिश का सीजन है, ये गल गया तो <laughs> कुछ होगा नहीं। तो अब चल रहे हैं हम लोग जय बद्री विशाल यात्रा पे वैली ऑफ फ्लावर। तो यहाँ तक हम लोग उधर गाड़ी की पार्किंग थी, वहाँ तक गाड़ी से आए। रजिस्ट्रेशन हम लोग सोच रहे थे कि कल करेंगे कल करेंगे, लेकिन ये मूर्ख आदमी ने गाड़ी में बैठे किया नहीं, लेकिन चलो हो गया, काफ़ी अच्छा है। अभी सामने का नज़ारा आप देख सकते हो, यहाँ पर बहुत सारी बाइक रुकी हुई है और यहाँ भी होम स्टे वगैरह बहुत है। और ऊपर वाटरफॉल देखिए कितना ज़बरदस्त बह रहा है। और आज मौसम अगर साथ देगा तो काफ़ी मज़ा आएगा, वरना बारिश होगी तो फिर दिक्कत। तो अब इस इस रास्ते के नज़ारे कुछ ऐसे हैं। देखो सामने हम लोगों ने अब ट्रैक पे हम लोगों ने आगे रोड छोड़ के, तो ये सामने है वाटरफॉल, नीचे बह रही है नदी। तो दिलकश नज़ारा है, बहुत ज़्यादा सिनेमेटिक व्यूज आज आने वाले हैं, तो ब्लॉग पूरा देखना, काफ़ी मज़ा आने वाला है। और मौसम काश भगवान हमारा साथ दे। मीटर चल गए हम लोग इस ट्रैक पे। अभी देखो सामने का व्यू, क्या घाटी है, क्या वैली है। लाइन पूरी डली है, जियो फाइबर की डली है। मेरे पास है एयरटेल का सिम, तो कोई सिग्नल नहीं आ रहा है भैया एयरटेल के मोबाइल पे, सिर्फ आएगा बी एस एन एल के और जियो के मोबाइल पे। ये मतलब आपके लिए ज्ञान था। अब क्या पता आने वाले टाइम पे एयरटेल का भी सिग्नल आ जाए। <laughs> और मेंटल हेल्थ सही करने आए थे, पता चला कि फिजिकल हेल्थ भी ख़राब है। फिर जैसे पहला पड़ाव आ गया, लोग यहाँ पर आके चाय नाश्ता करते हैं। ऐसा मत समझना कि रास्ते में कुछ नहीं है, रास्ते में बहुत सारी दुकानें हैं। आपको खाने पीने के लिए कोल्ड ड्रिंक, बिस्कुट, चाय, नमकीन, मैगी, पराठा सब मिलेगा रास्ते पे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। और रास्ते की कंडीशन आप देख रहे हो कितना चौड़ा रास्ता है, मतलब इसमें एक आराम से एक बुलेरो चले जाए, इतना चौड़ा रास्ता है। करीब बारह तेरह फीट का चौड़ा रास्ता है। किनारे रेलिंग बनी हुई है, खूबसूरत गांव है, लोग रहते हैं। देखिए उधर सेब के पेड़ लगे हुए हैं, तो सेब भी लगे हुए हैं। ऐसे इलाके पे सेब अच्छा होता है ना, क्योंकि सेब को एनवायरनमेंट ठंडा चाहिए। तो बहुत सारे लोग पंजाब से आए हैं, वो लोग भी ट्रैक कर रहे हैं।
पंजाब से आए हैं जी, जिला संगरूर जी।
पंजाब में कौन से शहर से? अच्छा, जिला संगरूरी।
हाँ जी, मैं पहले भी आया था जहाँ ही चालीस दिन में पहले आया था, अब अपने पेरेंट्स के साथ आए हैं।
तो ये अच्छा अच्छा अच्छा, उनको लेके आए हो आंटी लोग को।
और हाँ जी, हाँ जी, रास्ता ही बिल्कुल सेफ है जी।
हाँ
जो न्यूज़ वायरल हो रही है कि रास्ता नहीं सेफ है, अब बिल्कुल सेफ है रास्ता।
हाँ, सेफ रास्ता, बिल्कुल सेफ। तो ये सामने देखिए, ये देखिए सामने, ये दिख रहा आपको? तो आप वाया हेलीकॉप्टर भी आ सकते हैं Ghanghariya बेस कैंप तक, जिसका किराया वन साइड का है, वन साइड का नहीं में आना जाना थर्टी टू हंड्रेड रुपये। तो थर्टी टू हंड्रेड रुपये देके आप हेलीकॉप्टर की यात्रा भी कर सकते हैं अगर आप चलने में अक्षम नहीं है। लेकिन रास्ता काफ़ी अच्छा है, आप आराम आराम से दस किलोमीटर की दूरी तो तय कर ही लोगे। बाबू का बन गया है प्रेशर, इस रास्ते के प्रेशर में चलते चलते प्रेशर बन गया। तो यहाँ पे एक बिल्कुल साफ़ सुथरा सुलभ शौचालय, तो भाई गया है उधर <laughs> मतलब फ्रेश होने के लिए। तो मैंने कहा चलो कुछ देर मैं यहाँ पर खड़ा होके उसके साथ, उसके वीडियो के साथ थोड़ा मतलब अपना टाइम पास करता हूँ। तो लोग बहुत सारे आ रहे हैं, मेरे पीछे भी उधर दुकानें खड़ी हैं। ये यहाँ से भिंडार गांव जो है वो है करीब आपका तीन किलोमीटर। हम लोग ब्रेकफास्ट वहीं पे करेंगे। और Ghanghariya सेवन किलोमीटर है और वहाँ से थर्टीन किलोमीटर अभी हेमकुंड साहिब बचा हुआ है। इतनी डिस्टेंस यहाँ से बची हुई है जो यहाँ पर गाँव है। ये जो होते हैं तिब्बतन मास्टर शीप डॉग, इस वाले ट्रैक पे आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, आपके साथ भी जा सकते हैं अगर आप इनको बिस्कुट वगैरह खिलाओ तो। यहाँ इतने बड़े बड़े ही होते हैं, जो ये स्ट्रीट डॉग जैसे ही होते हैं सारे, लेकिन यहाँ गांव वालों की बकरियाँ अकरियाँ चराने का पूरा काम, उनकी रक्षा करना काम इन्हीं सारे डॉग्स का होता है। ये है तिब्बतन मास्टर शीप, आप देख सकते हो कितना बड़ा और कितना मोटा है। वो उसका शायद बच्चा है या कुछ है, वो भी क्योंकि खेल रहा है लोगों के साथ, आने वाले लोग के साथ, तो उसको देख के लग रहा है कि थोड़ा जो यंग एज का है, ये थोड़ा एजेड है। जैसे ही आप वैली फ्लावर फ्लावर रास्ते में आते हैं ना, यहाँ जंगल में अखरोट के पेड़ है, पूरा जंगली अखरोट का है, समझ लो आधा आधे आधे पेड़ अखरोट के हैं। तो हाँ, यहाँ पर घिंगारू भी आप पक रहे हैं, देखो इतने बड़े बड़े हो रहे हैं। तो ये अखरोट लगेंगे करीब आपके सितंबर या अक्टूबर में, तब आप आधा तोड़ के ले आना। बारिश होगी कुछ हो गया तो बीच में ऐसे शेड बने हुए हैं आराम करने के लिए, और साथ में रास्ते में पानी पीने के लिए ऐसे नल लगे हुए हैं, और ऐसे खच्चरों से भी आप यात्रा कर सकते हो। खच्चर आ रहे हैं, तो ये यात्रा तभी आप खच्चर से करना जब आप चलने पे सक्षम ना हो, मेरा मानना यह है। कोई बुजुर्ग है उसका बैठना अच्छा लगता है, अगर आप जवान हो तो भैया आप एक महीने पहले प्रैक्टिस कर लो, रोज़ वॉक कर लो, तीन तीन चार चार किलोमीटर वॉक कर लो, दो किलोमीटर भी करोगे तो आप उसको चार पाँच दिन में पूरा कर लोगे आराम आराम से, आपके पाँव चलने की ताकत हो जाएगी। अगर आप विदाउट प्रैक्टिस आते हो तो सांस फूलती है, फिर आपके तो खच्चर थोड़ा जानवरों पर भी जुल्म हो जाता है, क्योंकि चल वही नहीं पता जो मोटा होता है, और मोटे इंसान का वजन सौ किलो से नीचे नहीं होता, मतलब अस्सी एवरेज मान लो, तो अस्सी किलो के वजन के साथ इतनी चढ़ी चढ़ाई, ऊपर से थोड़ा ऑक्सीजन की कमी है और थोड़ा जानवरों को चेक करने के लिए उनका बी पी भी चेक करने के लिए कोई तो होता है नहीं। बस हेलीकॉप्टर चलना स्टार्ट हो गए तो अब ये साउंड आते रहेगी। तो जितना ज़्यादा अवॉइड करें, अपने पैदल चलने की कोशिश करें, पहले प्रैक्टिस कर लें, उसके बाद अगर नहीं हो पाता तब ये उन स्थितियों में है जहाँ पर आप बिल्कुल अक्षम हैं, तब इसको यूज़ करें, वरना कोई फ़ायदा नहीं आपका कोई भी धाम में यात्रा करने का, चाहे हेमकुंड साहिब हो, चाहे वो केदारनाथ हो, चाहे यमुनोत्री गंगोत्री हो। तो देखिए है जा रहे हैं खच्चर में बैठ के, <laughs> क्योंकि जवान लोग हैं और बोल रहे हैं हमारा ब्लॉग बना दो। मैं कहा ब्लॉग जरूर बनाऊंगा, ये बताऊंगा कि इतने जवान लोग खच्चर में बैठे हुए हैं। सामने का नज़ारा आप देखो, उधर पूरी बर्फ़ दिखने दिखाई देने लगी है इस पहाड़ पे। आसमान में क्लाउड्स बहुत प्यारे प्यारे हैं और नदी की आवाज़ बहुत तेज़ है, इतनी तेज़ है, बहुत हद से ज़्यादा तेज़। और ये रास्ता है काफ़ी खूबसूरत, आप देख सकते हो। तो हम लोग पहुंच गए भुंडियार गांव, मतलब छः बजे छः बजे हम लोग निकले थे किधर से, छः बजे हम लोग निकले थे आपके गोविंद घाट से, और वहाँ से कैब में बैठे। कैब में बैठने के बाद हम लोग आए पैदल पैदल, तब तो हमने कहीं रेस्ट नहीं लिया है और सीधे के सीधे अभी हम लोग पहुँचे हैं भुंडियार गांव। यहाँ हम लोग करेंगे ब्रेकफास्ट पहले। तो यह है भुंडियार गांव का नज़ारा वैली ऑफ फ्लावर ट्रैक पे। तो आप सामने देख रहे हैं नदी का मुहाना, ऊपर बिल्कुल सूरज भगवान चमक रहे हैं, थोड़ी थोड़ी बारिश होने स्टार्ट हो गई है। बिल्कुल ऊपर हिमालय का पूरा पहाड़ और ये घाटी का वैली का नज़ारा देखिए कितना ज़बरदस्त नज़ारा है। तो थोड़ी बारिश होने लगी है, अभी हम लोग को नाश्ता नहीं किया हुआ है, तो नाश्ते के लिए ढूंढते हैं एक दुकान। फिलहाल आप मज़े लो इस खूबसूरत व्यू के, और ट्रैक में भी आगे बहुत कुछ बचा हुआ है, तो पूरे ट्रैक का बने रहिएगा। तो नाश्ते में आ गई है भाई मैगी, और सामने हो रही है बारिश हल्की हल्की, और व्यू सामने का बहुत ज़बरदस्त है, तो मैगी खाते हैं। और अजीत बाबू खा रहे हैं पराठा यहाँ पे आलू का। भाई लोग आए थे दिल्ली से, तो देर से बात करी, तो भाई यहाँ पर बैठा हुआ है, तो ऐसा कुछ है। तो वीर जी लोग भी आ गए हैं।
बोले
सत श्री अकाल। वीर जी लोग भी आ गए, तो भाई ने बनाई है मैगी बहुत ज़बरदस्त।
तो नाश्ता करने के बाद जो प्राकृतिक नज़ारा लेते हुए हम चल रहे हैं आगे। तो ऐसा कुछ कंडीशन है देखो नदी का यहाँ पे, अगर आप एक देखोगे ना नदी का तो आपका दिल खुश हो जाएगा। ये देखिए क्या वाटर फ्लो है, मेरी आवाज़ नहीं आ रही, पानी की आवाज़ ज़्यादा आ रही होगी। यार गांव क्रॉस करने के बाद Ghanghariya तक जो रास्ता है वो गया करीब फोर किलोमीटर, और रास्ता काफ़ी स्टीप है, इतना स्टीप है कि अच्छे खासा की जान निकल जाती है। लेकिन यह है कि इस ट्रैक में कहीं धूप नहीं आएगी आपको, चारों ओर खूबसूरत पेड़ है और इस जंगल में जंगली जानवर भी रहते हैं। कभी आप अकेले आओ तो रास्ते में किसी को साथ में ले लो, सोलो राइड करना काफ़ी खतरनाक होता है जब ऑफ सीजन हो। अभी तो ऑन सीजन है, बहुत सारे सारे लोग आ जा रहे हैं, लेकिन जब ऑफ सीजन हो तो ये जंगल में भालू वगैरह आपको मिल सकता है। तो पहुंच गए हम लोग Ghanghariya, मतलब एक किलोमीटर है, अभी पहुंचे नहीं है। <laughs> जिससे पूछे तो वो उतला एक किलोमीटर है, एक किलोमीटर है,
वो एक किलोमीटर खत्म नहीं हो रहा है।
मतलब जैसा होता है ट्रैकर के साथ धोखा। लेकिन चार किलोमीटर नीचे बोला था तो चार किलोमीटर के बाद तो हम लोग काफ़ी चल चुके हैं, लेकिन अभी तक पहुंचा नहीं है। लेकिन जब मैं पिछले बार आया था बहुत पहले, जब मैं ब्लॉग नहीं बनाता था, जब मैं आया था तब ये वाला जो है पॉइंट यहाँ से आधा किलोमीटर बचा होगा जहाँ तक मेरे को याद है।
आराम से डिसबैलेंस वाले पत्थर है, यहाँ पानी आ रहा ना, जूता एक बार गीला हो गया तो फिर दिक्कत पड़ जाएगी थोड़ी। यहाँ पे आप फोटोग्राफी कर सकते हो ऊपर नज़ारे। एक्चुअली वैली ऑफ फ्लावर हम बोलते हैं तो फ्लावर क्या होता है ना, यहीं से स्टार्ट होता है। देखो आप, ये वाइट रंग का लगा हुआ है, उधर येलो कलर का लगा हुआ है, तो इस टाइप के अलग अलग फ्लावर हैं यहाँ पे। तो क्या होता है, वैली ऑफ फ्लावर काफ़ी स्प्रेड में है ऐसे वाले, तो बुग्याल है पूरा, तो वहाँ पर बहुत सारा आपको दिखाई देता है। अभी हमारा मेन मकसद है हमको लेना है होटल यहाँ पे घघरिया में, देखते हैं कितने रुपये मिलता है, फिर वहाँ जाकर रेस्ट करेंगे, फिर नेक्स्ट दिन करेंगे ट्रैक वैली ऑफ फ्लावर का। अगर आप बाय हेलीकॉप्टर आते हैं तो हेलीपैड यहाँ है, यहाँ पर आपको हेलीकॉप्टर उतार देगा। फिर यहाँ से आपको घघरिया आधा किलोमीटर और पड़ेगा। कैंप साइट दिखने तैयार होगी, देखो आप, खूबसूरत कैंप साइट है यहाँ पे। तो घोड़े खच्चर वाले भी आपको यहीं ला के छोड़ देते हैं। यहाँ से फिर आपको पैदल ही जाना पड़ेगा। थोड़ा मौसम फिर ख़राब हो गया, बारिश हो रही है और धूप भी आ रही है, लग रहा है स्याह का ब्याह हो रहा है, अजीब जैसा बोल रहा है। तो देखिए सामने का नज़ारा कितना प्यारा है, लोग नीचे फोटोग्राफी कर रहे हैं। अगर आप फ्लावर की बात करेंगे तो देखिए फ्लावर यहाँ पर खिलना स्टार्ट हो चुका है। अभी हमने मतलब ये तो रास्ता है वाला गोविंद घाट से घघरिया वाला, तो यहाँ पे जी एम एन का व्यू पॉइंट है, वो देखिए कितने सारे हट्स लगे हुए हैं यहाँ पे। सारे के सारे ट्रैकर जो आते हैं वो इन्हीं हट्स में रुक जाते हैं। लेकिन अगर आपको थोड़ा सस्ते में रुकना है तो आपको मतलब गुरुद्वारे में फ्री में रह सकते हैं, या वहाँ सस्ता कमरा लेके रह सकते हैं, या बहुत सारे होटल भी हैं तो आप वहाँ भी रह सकते हैं। अभी देखते हैं हम लोग कहाँ रुकते हैं। तो ये कुछ नज़ारा है इस प्राकृतिक दृश्य का, एक स्लो मोशन में दिखाता हूँ आपको। इसी के यहाँ धीरे धीरे बारिश भी आने लग गई है। दस किलोमीटर की पैदल यात्रा करने के बाद और चार किलोमीटर गाड़ी में फोर्टीन किलोमीटर छः बजे हम लोग निकले थे गोविंद घाट से, साढ़े छः बजे हम लोग चलना स्टार्ट किए, अभी ग्यारह बजे हैं, फिर यानी साढ़े चार घंटे हमको लगे इस दस किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए। रास्ता कहीं कहीं पे स्टीप है, बाकी रास्ता काफ़ी चौड़ा है तो आप आ सकते हैं। ये हम लोग पहुंच गए हैं घघरिया। ये घघरिया है, काफ़ी खूबसूरत बेस कैंप है valley of flower and Hemkund Sahib, दोनों का बेस कैंप है। यहाँ पर आपको होटल लेने पड़ेंगे, एक दिन यहीं भी जाना पड़ेगा दस किलोमीटर के बाद। आदमी की हिम्मत नहीं होती है कि वो कहाँ जाएगा। तो अभी फ़िलहाल हम लोग को यहाँ पर लेना है रूम, रूम लेते हैं, थोड़ा सुस्ताते हैं, फिर रेस्ट करेंगे होल डे, थोड़ी फोटोग्राफी करेंगे, नेक्स्ट दिन चलेंगे उधर को। तो इसे बोलते हैं भराल, जो सामने सींग वाला आप दिख रहे हैं। तो ये ब्रह्म कमल की फ़ोटो भी है और ऐसे कुछ नज़ारे हैं वैली ऑफ फ्लावर हेमकुंड के। और यहाँ पर हैं बहुत सारे होटल्स जहाँ आप रुक सकते हैं। साथ में एक डिस्पेंसरी भी है गोविंद धाम की, Ghanghariya को जो बोलते हैं, यहाँ पे डिस्पेंसरी भी आपको मिल जाएगी। तो लाइन वाइज होटल्स हैं काफ़ी, तो हम भी देखते हैं कहाँ लेते हैं, थोड़ा और आगे जाके लेते हैं क्योंकि आगे तक यहाँ पे होटल है। कुछ ऐसा है बालकनी से। तो इन भाई जी के होटल पे लिया है हमने होटल रूम, और ट्वेल्व हंड्रेड का रूम है ये वाला।
मैं एंट्री करा के ला रहा हूँ।
इसके साथ साथ आ, इसमें गीजर भी है और दो बेड लगे हुए हैं। एक रात हमको यहाँ काटनी है तो इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं है। तो ये रूम हमने लिया हुआ है यहाँ पे, तो आप भी ले सकते हैं यहाँ पे रूम। तो कैसा लगा आपको ये ब्लॉग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। और इस टाइप के नेक्स्ट सीरीज में हम वैली फ्लावर जाएंगे, तो चैनल में स्टे ट्यून रहिएगा। चैनल में पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, फैला दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में Aadi Vlogs के साथ। तब तक के लिए जय देवभूमि, जय उत्तराखंड।